Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 12th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है which is kaleidoscope, उसकी poem number 2 which is poems by Milton. अब poems by Milton क्या है, यानी मिल्टन जो कि एक पोएट है, उनके द्वारा लिखी गई दो पोएम्स यानी दो कविताएं हम इस एक पोएम के अंदर पढ़ने वाले हैं। ओके, सो सबसे पहले मैं ये बता दूं कि जो आपकी पोएम है इसके अंदर टू पोएम्स हैं। फर्स्ट है ऑन टाइम और दूसरी पोएम है ऑन शेक्सपियर। तो मैं सेपरेटली आपको जो फर्स्ट पोएम ऑन टाइम है उसका एक्सप्लेनेटरी का वीडियो दूंगी, फिर सेपरेटली उसके NCERT solution, separately summary and separately MCQs। फिर सेपरेट वीडियो में जो सेकंड पोएम है आपकी ऑन शेक्सपियर उसके एक्सप्लेनेशन एंड सेपरेटली उसके एमसीक्यू, सेपरेटली उसकी summary and separately NCERT solutions. तो टोटल इस एक पर्टिकुलर पोएम की आपकी 8 वीडियोस होंगी, चार चार दोनों की मिला के, तो आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। And now let's begin with the poem explanation of our first part of the poem which is on time. लेकिन उससे पहले let's read about the author, that means let's read about the poet who has written this poem. So John Milton is the poet. He was born in the year 1608 and he died in the year 1674. Okay, so he began writing poetry at the age of 10. जब वो 10 साल के थे, केवल 10 साल के, तब से उन्होंने कविताएं लिखना चालू करी। जब उन्होंने अपना फॉर्मल एजुकेशन, अपनी पढ़ाई लिखाई कैम्ब्रिज से ख़त्म करी, तो उन्होंने हर चीज़ पढ़ डाली थी तब तक, यानी जो Latin language, Greek language, Italian language, English language, इस लैंग्वेज में जो भी कुछ अवेलेबल था उन्होंने सब कुछ पढ़ लिया था। उसके बाद इनको लैटिन सेक्रेटरी के तौर पे अपॉइंट करा गया, जहाँ पर इन्होंने इतनी मेहनत करी, इतनी पढ़ाई करी कि इनकी आंखों पर आई स्ट्रेन हो गया, यानी आंखों पर इतना जोर पड़ गया, रात रात भर लेट नाइट ये किताबें रीड करते थे, पढ़ाई करते थे, जिसकी वजह से इनकी 45 इयर्स की एज में, केवल 45 इयर्स की एज में ये टोटली ब्लाइंड हो गए, यानी अंधे हो गए, इनको दिखना बंद हो गया। और जब इनके फाइनल ईयर्स थे, यानी जब इनके आखिरी के कुछ साल थे जी, जी जब वो अलाइव थे मरने से पहले, तो इन्होंने दो फेमस अपनी पोएम्स लिखी, कविताएं लिखी, जिसमें से थी पहली थी पैराडाइज लॉस्ट और दूसरी थी पैराडाइज रीगेन्ड। अब आप बोलेंगे कैसे लिखी, तो क्योंकि ये तो ब्लाइंड थे तो इन्होंने थ्रू डिक्टेशन, यानी ये अपनी कविता डिक्टेट करते गए, मुंह से बोलते गए और लिखी किसी और ने। तो ऐसे अपनी जीवन के आखिरी के सालों में इन्होंने ये दो कविताएं लिखी थी। तो this was all about our poet and now let's understand the poem which is the first poem. पहली पोएम जो है उसका नाम है ऑन टाइम। नाम से ही समझ में आ रहा है टाइम यानी समय के बारे में इस चैप्टर में, इस पोएम में बात होने वाली है।
एक ओवरव्यू देती हूँ मैं <clears throat> कि क्या हम पढ़ने वाले हैं इस पोएम में। इस पोएम में जो पोएट है john milton, वो क्या बोल रहे हैं, बातें कर रहे हैं, किससे बातें कर रहे हैं? टाइम से। वो समय से बातें कर रहे हैं और समय से कह रहे हैं कि तुम अपनी स्पीड बढ़ाओ, तुम अपनी स्पीड बढ़ाओ। और हम सब इंसानों की लाइफ में जितना भी जेलसी की फीलिंग है, सैडनेस है, दुख है, एंगर है, जो भी हमारी लाइफ में बुरी चीज़ है, वो सब अपने अंदर तुम टाइम संभालो। समय से बोल रहे हैं, अपने अंदर तुम ये सब संभालो और जल्दी से आगे बढ़ जाओ ताकि हमारी लाइफ बहुत अच्छी हो जाए। और जब हमारी लाइफ अच्छी होगी तो हम क्या करेंगे, हम स्पिरिचुअली गॉड से, भगवान से जुड़ेंगे। और जब हम भगवान से जुड़ेंगे तो खुशियाँ हमारे कदमों पे होगी। धरती पर रहकर हमें स्वर्ग यानी हेवन का एहसास हो जाएगा कि क्या होता है। और जब ऐसा होगा तो हमारी लाइफ खुशियों से, हैप्पीनेस से भर जाएगी। This is the overview of the poem and now let's understand the poem line by line. अब पोएम में बहुत सारे कुछ आर्केइक वर्ड्स भी हैं। आर्केइक वर्ड्स English के ओल्ड फैशन वर्ड्स होते हैं। इसमें बहुत सारे आर्केइक वर्ड्स आएंगे, मैं आपको बताऊंगी। Let's begin. Fly envious time till thou run out thy race. तो सबसे पहले हम ये दो वर्ड्स का मीनिंग देख लेते हैं, दाव और दाई। जैसे कि मैंने आपको बताया था ये आर्केइक वर्ड्स होते हैं, कुछ पुराने ज़माने के जो English के वर्ड्स होते हैं। तो दाव का मीनिंग आज के ज़माने में होता है यू, जिसको हम आज के ज़माने में यू कहते हैं, उसको पुराने के ज़माने में हम कहते थे दाव। और दाई का मतलब क्या है आज के ज़माने में? योर, तुम्हारा। ओके, तो इस पहली लाइन में जो पोएट है वो टाइम को, समय को क्या बोल रहे हैं कि तुम एनवियस हो, तुम जलते हो, तुम में जलन की भावना है। फ्लाई एनवियस टाइम, उड़ जाओ जल कुकड़े समय। इस तरीके से पोएट कह रहे हैं समय को। Till you run out your race, और तब तक फ्लाई करते रहो, तब तक उड़ते रहो जब तक तुम्हारी ये जो रेस है, तुम्हारी ये जो दौड़ है, ये ख़त्म ना हो जाए। क्योंकि टाइम किसी के लिए नहीं रुकता, टाइम तो दौड़ता जाता है, भागता जाता है, चाहे इंसान जी रहा है मर रहा है, वक्त किसी के लिए नहीं रुकता। तो पोएट कहीं ना कहीं वक्त का मजाक उड़ा रहे हैं और कह रहे हैं तुम तो हमसे जलते हो, तुम्हें तो अपनी बस रेस कंप्लीट करनी है, तुम्हें तो दौड़ना है, तो फ्लाई हो जाओ, उड़ जाओ अपनी रेस में और उड़ते रहो तब तक जब तक तुम उस पॉइंट तक न पहुंच जाओ जहां तुम्हें पहुंचना हो। Call on the lazy leaden stepping hours, और तुम समय को बोल रहे हैं पोएट, तुम अपने साथ आवर्स को भी बुलाओ, घंटों को भी बुलाओ जो कि बहुत लेजी हैं, आलसी हैं, सुस्त हैं। घंटे इसलिए उन्होंने पोएट ने घंटों को लेजी बोला है, क्यों? क्योंकि पोएट कहते हैं कि एक घंटा बहुत लंबा होता है, साठ मिनट का एक घंटा होता है, कितना धीरे धीरे ये घंटे चल रहे हैं। तो पोएट कहते हैं टाइम से, समय से बोलते हैं कि भाई तुम तो अपनी दौड़ में, अपनी रेस में हो, अपने साथ अपने सुस्त घंटों को भी ले जाओ। क्यों? क्योंकि ये घंटे जो हैं बहुत सुस्त हैं, बहुत धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, इनको भी अपने साथ ले जाओ।
Whose speed is but the heavy plummets pace. Plummets क्या होता है? प्लमेट्स एक डिवाइस होता है जो लेड नाम के मटेरियल से बना हुआ रहता है and it is use for creating downward motion. तो ये जो नीचे की तरफ जो मोशन जाता है, यानी जो डायरेक्शन नीचे की तरफ जाती है, उसको प्लमेट्स नाम का डिवाइस नीचे लाने की कोशिश करता है। तो पोएट कहते हैं किसके लिए? आवर्स के लिए। आवर्स के लिए कह रहे हैं कि तुम्हारे जो आवर्स है बहुत लेज़ी हैं, बहुत आलसी हैं, ऐ समय तू इसको भी अपने साथ ले जा, अपनी रेस में ले जा, ताकि घंटे जल्दी जल्दी बढ़े, समय जल्दी जल्दी आगे बढ़े। और ये जो घंटे हैं इनकी जो स्पीड है, क्यों ले जाओ? क्योंकि ये जो घंटे हैं इनकी जो स्पीड है वो प्लमेट्स की तरह है, यानी समय को तो ऊपर बढ़ना चाहिए, यानी समय को तेज़ी से बढ़ना चाहिए आगे की तरफ, लेकिन ये जैसे प्लमेट्स नीचे की तरफ आता है, ये जो डिवाइस नीचे की तरफ आता है, एग्जैक्टली जो घंटे हैं टाइम अपना अपनी स्पीड बढ़ाने की जगह अपनी स्पीड घटा रहे हैं, इसलिए तुम अपने इन सुस्त, अपने आलसी घंटों को, आवर्स को अपने साथ अपनी रेस में ले जाओ। And glut thyself with what they womb, with, with what thy womb devours. Okay, glut का मीनिंग क्या होता है? To fill more of something than is needed. जब आप जल्दी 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 अपने पेट में खाते जा रहे हो, भरते जा रहे हो, ठूसते जा रहे हो, ज़रूरत भी नहीं है आपके पेट में, भूख भी नहीं है, लेकिन फिर भी आप क्या कर रहे हो, भरते जा रहे हो, दैट इज ग्लट। दाई का मतलब वही है जो मैंने आपको बताया था, योर, तुम्हारा, आर्केइक वर्ड है ये। वूम का मतलब क्या होता है? वूम का मतलब किसी औरत की कोख, ओके, लेकिन यहाँ पर वूम का मतलब है स्टमक। यहाँ पर वूम का मतलब क्या उन्होंने समझा है? स्टमक, यानी किसी का पेट, ओके। डिवार्स का मतलब क्या होता है? टू ईट समथिंग क्विकली, जब आप बहुत जल्दी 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 कुछ खा रहे हो और ठूसते जा रहे हो, ओके। तो पोएट कह रहे हैं समय को, किसको बोल रहे हैं? समय को, टाइम को बोल रहे हैं कि तुम जल्दी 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 अपना पेट भर लो, ठूस लो, जो तुम्हें खाने को मिल रहा है खा जाओ। टाइम को बोल रहे हैं जो तुम्हें खाने को मिल रहा है तुम खा जाओ, ठूस ठूस के खा लो। अब टाइम जो ये समय है, ये कोई ह्यूमन बीइंग तो नहीं है, कोई इंसान तो नहीं है कि ये कुछ खाए। तो पोएट क्या खाने की बात कर रहे हैं टाइम को? टाइम को किस चीज़ को बोल, टाइम को क्या बोल रहे हैं कि तुम ये पर्टिकुलर चीज़ ठूस ठूस के खा लो। आगे पढ़ते हैं, which is no more than what is false and vain. False मतलब सब गलत बातें, और वेन यानी वो बातें जो व्यर्थ की हैं, बेकार की बातें हैं, अहंकार से, प्राउड, घमंड से भरी हुई बातें। तो पोएट कहते हैं टाइम को कि तुम्हें जो कुछ मिल रहा है ठूस ठूस के जल्दी खा जाओ, अपने अंदर संभालो। किन चीज़ों को संभालो? वो सारी चीज़ें जो गलत हैं, जो झूठी हैं हम इंसानों के जीवन में।
वो सारी चीज़ें जिससे हमें तकलीफ़ होती है, जैसे जेलसी की भावना, दुख, एंगर, गुस्सा, ऑल these things, ये सारी चीज़ें जो वेन है, जो व्यर्थ की हैं, जिनका कोई मतलब नहीं है हमारे जीवन में, ये सारी चीज़ें अपने अंदर समा ले ए टाइम, ए समय, और आगे बढ़ जा, ताकि हमारी लाइफ में सिर्फ क्या रह जाए, खुशियाँ ही खुशियाँ रह जाएँ और पॉजिटिविटी रह जाए। हमारी सारी लाइफ से जितनी भी नेगेटिविटी है वो खा जाओ तुम, ये बोलने की बात हो रही है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। एंड मेयरली मॉर्टल ड्रॉस। ड्रॉस का मीनिंग क्या होता है? समथिंग विच इज़ रबिश और डिस्गस्टिंग। कोई ऐसी चीज़ जो बहुत रबिश है, फालतू है, डिस्गस्टिंग है और बहुत ही बेकार है। मॉर्टल का मतलब क्या होता है? मॉर्टल यानी कि जिस चीज़ को मरना पड़ेगा, यानी नष्ट होना पड़ेगा। तो पोएट कहते हैं यहाँ पर कि उन सारी बुरी चीज़ों को, फॉल्स एंड when चीज़ों को अपने अंदर समा लो ऐ समय, सारी नेगेटिव चीज़ों को, ताकि हमारे अंदर खुशियाँ ही खुशियाँ रह जाएं हमारे जीवन में। क्योंकि जो तुम खा रही हो चीज़ें वो ड्रॉस हैं, यानी हमारे लिए डिस्गस्टिंग है। गुस्से की भावना, डर की भावना, जलन की भावना, anger, jealousy, all these things, ये सब हमारे लिए ड्रॉस है, रबिश है। ये सारी चीज़ें हमारे किसी काम की नहीं है और ये मॉर्टल है, यानी इनको नष्ट होना ही पड़ेगा हमारी लाइफ से अगर हमें अपनी लाइफ में खुशियाँ चाहिए तो। So little our loss, so little is thy gain. Thy मतलब योर, आर के एक वर्ड है। तो पोएट कहते हैं हमारा इस चीज़ में बहुत कम लॉस होगा, बहुत कम नुकसान होगा अगर तुम ये सारी चीज़ें खा जाओगी। क्या खा जाओगी, क्या समा जाओगी अपने अंदर? एंगर, पेन, दुख, तकलीफ, ये सारी जो फीलिंग्स है। तो पोएट कहते हैं कि ये जो सारी चीज़ें तुम खा रही हो समय, यानी अपने अंदर समा रही हो, एंगर, दुख, तकलीफ, एंजाइटी, टेंशन, ये सारी जो चीज़ें हमारी लाइफ में, अगर ये जो तुम खा रही हो, इन सारी चीज़ों को अगर हमसे दूर ले जा रही हो तुम, तो इससे हमारा कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं है। क्यों? क्योंकि वैसे भी ये सारी चीज़ें कोई हमारे फ़ायदे के लिए नहीं है, कोई हमारी अच्छी अच्छाई, हमारा बेनिफिट बढ़ाने के लिए सारी चीज़ें नहीं है, क्योंकि ये तो सारी नेगेटिविटी है हमारी लाइफ में जो तुम अपने साथ अपने अंदर समा के जल्दी आगे बढ़ जा रही हो लाइफ में। So little is your gain, और ये सब चीज़ें अगर तुम खा भी रही हो तो उसमें तुम्हारा भी कोई गेन, तुम्हारा भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। हमारा कोई अगर ज़्यादा नुकसान नहीं हो तो तुम्हारा भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि तुम तो अपने साथ आगे ले जा रही हो चीज़ों को। Okay, for when as each thing bad thou hast entombed.
दाव का मतलब क्या होता है? You, archaic word. Hast भी एक आर्केइक वर्ड होता है जिसका मतलब होता है हैव। ओके, इनटूम्ड का मतलब क्या होता है? जब कोई चीज़ अपने अंदर कोई समा ले, समा ले यानी अपने अंदर उसको इकट्ठा कर ले। तो पोएट समय को, टाइम को कह रहे हैं, for when as each thing bad you have entombed. तो वो ये बोल रहे हैं कि जितनी भी चीज़ें बैड थी, जितनी भी थिंग्स तुमने अपने अंदर इंटूम करी है, तुमने अपने अंदर समाई हुई हैं, जैसे एनजाइटी, फियर, टेंशन हमारी लाइफ का जो भी तुमने अपने अंदर समाया हुआ है, ये सब वैसे भी बैड चीज़ें हैं, इसमें ना हमारा कोई नुकसान है ना तुम्हारा कोई फ़ायदा है, क्योंकि ये सब चीज़ें वैसे भी नेगेटिव चीज़ें हैं जो तुम अपने साथ ले जा रही हो, हमारा इसमें कोई फ़ायदा नुकसान नहीं है। And last of all thy greedy self consumed. Thy का मतलब क्या होता है? Your. Okay, this is also an archaic word. तो यहाँ बोल रहा है, पोएट बोल रहे हैं, and last of all, poet कहते हैं जब हमारी लाइफ से तुम सारी anxiety, tension, fear, pain, sadness, ये सारी चीज़ें तुम खा जाओगी हमारी लाइफ से, यानी ख़त्म कर दोगी, तो लास्ट में क्या करना, लास्ट में तुम दाई ग्रीडी सेल्फ कंज्यूम्ड हो जाना, यानी लास्ट में तुम खुद को भी खा जाना। लास्ट में ये सारी चीज़ें खाने के बाद तुम खुद को भी खा जाना। क्यों? क्योंकि एक पॉइंट के बाद इंसान की जो लालच होती है वो बढ़ने लगती है, ग्रीड बढ़ने लगती है इंसान की, कि अच्छा अभी लाइफ में ये नहीं मिल रहा, चलो आगे जाके लाइफ में मैं ऐसा कर लूँगा। लेकिन पोएट कह रहे हैं तुम आगे भी हमें ऐसा मौका मत देना कि हमारी लाइफ में ये टेंशन, वरी, पेन की प्रॉब्लम या तकलीफ़ें आएँ। तुम लास्ट में खुद को भी खा जाना, यानी ये समय ख़त्म ही कर देना हमारे लिए और अच्छा अच्छा समय क्रिएट कर लेना, तुम खुद को भी कंज्यूम कर लेना। और फिर उससे क्या होगा? उससे then long eternity shall greet our bliss with an individual kiss. जब तुम हमारी लाइफ से ये सारी चीज़ें निकाल के ले जाओगी, इनफैक्ट आखिरी में खुद को भी खा जाओगी, यानी ये बुरा समय जिसमें सारी बुरी चीज़ें समाई हुई हैं वो भी जब सब ख़त्म हो जाएंगी तो हमें एक लॉन्ग इटर्निटी मिल जाएगी, यानी हम कहीं ना कहीं इस दुनिया में अमर हो जाएंगे, इटर्नल हो जाएंगे, यानी कंटिन्यूसली जिएंगे। अब कंटिन्यूसली जीने का मतलब ये नहीं कि आप कभी मरोगे ही नहीं, इसका मतलब जितना जी रहे हो उतना अच्छे से जियोगे, हर दिन मर मर के दुख और तकलीफ से नहीं मरोगे, सुकून वाली लाइफ जियोगे जितनी जियोगे, और वो आपके लिए इटर्निटी है, वो आप अमर हो गए समझो। तो इससे क्या होगा, इससे हमें लॉन्ग इटर्निटी मिलेगी और हमें ब्लिस मिलेगी, यानी ब्लेसिंग मिलेगी, खुशियाँ मिलेंगी हमारी लाइफ में। हर एक इंडिविजुअल किस, किसका मतलब यहाँ पे खुशियाँ एंड ब्लेसिंग से है, हर एक इंडिविजुअल को, हर एक प्रत्येक व्यक्ति को खुशियाँ ही खुशियाँ मिल जाएंगी जब ये बुरी चीज़ें उसकी लाइफ से, नेगेटिविटी सब हट जाएगी, बुरा समय ख़त्म हो जाएगा उसके लिए। And joy shall overtake us as a flood.
और क्या होगा, जैसे फ्लड, जैसे बाढ़ आती है और हर जगह पानी फैल जाता है, एग्जैक्टली उसी तरह खुशियों की हमारे ऊपर जैसे बाढ़ आ जाएगी और हमारी लाइफ सिर्फ खुशियों से भर जाएगी। जब बुरी सब चीज़ें हट जाएंगी तो क्या होगा, खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। When everything that is sincerely good and perfectly divine, और तब हम सब की दुनिया कैसी बन जाएगी, हम सब की दुनिया सिंसियरली गुड यानी बहुत बढ़िया बन जाएगी, क्योंकि अब हम, हमारे अंदर फीलिंग किस किस चीज़ की है, हमारे अंदर अच्छी फीलिंग्स हैं, जैसे प्यार की फीलिंग, लव, पीस, शांति, कामनेस, ट्रस्ट, लॉयल्टी, ये सारी अच्छी चीज़ें होंगी एंड परफेक्टली डिवाइन हो जाएगी हमारी लाइफ। डिवाइन का मतलब क्या होता है, कनेक्टेड विद गॉड, जब हम भगवान से कनेक्ट होने लगेंगे, यानी जब सारी बुरी चीज़ें हमारी लाइफ से चली गई, इनफैक्ट बुरा समय पूरा का पूरा ही ख़त्म हो गया, तो अच्छी अच्छी चीज़ें हमारी लाइफ में होगी, भगवान की ब्लेसिंग्स हमें मिलेंगी, क्योंकि हम स्पिरिचुअली हम भगवान से कनेक्ट होंगे, पूजा पाठ करेंगे, और कहीं ना कहीं क्या होगा, हम मोक्ष की फीलिंग आने लगेगी हमें। जितने भी साधु संत हैं, फॉर एग्जाम्पल ब्रह्मा कुमारी को देख लो आप, इन सब को क्या देख लो, ये सब एंजल सोल्स हैं। इनकी जो सोल है, इनकी जो आत्मा है बहुत पवित्र है। क्यों? क्योंकि इनको मोक्ष मिल चुका है। कहीं ना कहीं इनको दुनियादारी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, शादी नहीं हुए, बच्चे नहीं हुए, अच्छे कपड़े नहीं पहने, पार्टीज़ नहीं करी, होटल नहीं गए, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि ये लोग ने मोक्ष यानी निर्वाणा प्राप्त कर लिया है, क्योंकि इनकी लाइफ से सब कुछ इन्होंने दूर करके सिर्फ स्पिरिचुअली गॉड से कनेक्ट हो गए और अब वो लोग डिवाइन सोल्स बन गए हैं। इनकी आत्मा बहुत डिवाइन हो गई है, यानी प्योर हो गई है। With truth and peace and love shall ever shine. और फिर इन लोगों की लाइफ में क्या आ जाता है, सच्चाई की भावना, पीस यानी शांति की भावना और प्यार की भावना होती है, और इससे इनकी लाइफ हमेशा क्या होती है, शाइन होती रहती है, यानी चमकती रहती है। इनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स नहीं आती तब। About the supreme throne of him it was happy making sight alone. अब ये सुप्रीम थ्रोन यानी सबसे ऊपर गद्दी पर कौन बैठा है, ये जो सुप्रीम थ्रोन पे जो सबसे ऊपर गद्दी पर बैठे हैं वो है गॉड यानी भगवान बैठे हैं। तो बोला जा रहा है कि जब हमारी लाइफ से सब नेगेटिविटी ख़त्म हो जाएगी, हमारा बुरा समय ख़त्म हो जाएगा, तो क्या होगा, हमारे जीवन में जैसे खुशियों की बाढ़ आ जाएगी, हमारे अंदर ट्रस्ट, लव, पीस की फीलिंग आएगी, हम भगवान से जुड़ जाएंगे। और जब हम भगवान से जुड़ जाएंगे तो हमको कैसा फील होगा, वहाँ से कैसा साइट दिखेगा, यानी जब भगवान से जुड़ जाएंगे, स्पिरिचुअली गॉड से कनेक्ट हो जाएंगे, मोक्ष की फीलिंग आने लगेगी, निर्वाणा की हमें फीलिंग आने लगेगी, तो वहाँ से कैसा साइट, कैसा दृश्य दिखेगा हमें, तो वो जो दृश्य होगा वो बहुत हैप्पी मेकिंग होगा, यानी सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ दिखेंगी हमें। हमारे लिए हमें ना खुद में कोई बुराई दिखेगी ना किसी दूसरे में दिखेंगी, हमें सब कुछ अच्छा लगेगा।
When once our heavenly guided soul shall climb, then all this earthy grossness quit. तो बोला जा रहा है एक बार अगर हमारी सोल, हमारी आत्मा ने एक्सपीरियंस कर लिया कि हेवनली चीज़ें क्या होती हैं, यानी कि स्वर्ग की चीज़ें क्या होती हैं, तो हमारी जीवन में जितनी भी अर्थी ग्रॉसनेस है, यानी बुरी चीज़ें, बुरी फीलिंग्स, बुरी क्वालिटीज़ हैं, वो सब क्विट हो जाएंगी, यानी वो सब ख़त्म हो जाएंगी। हेवनली का मतलब क्या होता है? हेवनली मतलब स्वर्ग। अब स्वर्ग या नर्क इंसान कब एक्सपीरियंस करता है? जब इंसान मर जाता है। लेकिन जब आप इस धरती पर रह के इस धरती की अर्थी ग्रॉसनेस, यानी इस धरती की सब नेगेटिव चीज़ों को अपने आप से दूर कर दोगे, समय अपने साथ आगे कहीं ले जाएगा, तो अच्छी अच्छी चीज़ें रह जाएंगी। और जब अच्छी चीज़ें रह जाएंगी तो आप भगवान से कनेक्ट हो पाओगे, खुशियाँ मिलेंगी और आप धरती पर रह के, इस बुरी दुनिया में रह के आप हेवन को एक्सपीरियंस कर सकते हो। क्यों? क्योंकि आप मोक्ष, आप निर्वाणा में चले गए हो, जैसे साधु एंड संत होते हैं। ओके, कि दुनिया की अर्दी ग्रॉसनेस, यानी दुनिया का ये लालच, ग्रीड, बुरी क्वालिटीज़, ये सब क्विट हो जाएंगी, यानी आपकी लाइफ से ख़त्म हो जाएंगी। Attired with stars we shall forever sit, triumphing over death and chance and thee, O time. तो बोला जा रहा है कि जब आप मोक्ष या निर्वाणा प्राप्त कर लोगे अपनी लाइफ में, तो you will be attired with stars, यानी आपको ऐसा फील होगा कि आपने सितारों से सच के आपने अटायर पहना है, कोई कपड़े पहने हैं, यानी कि आपकी लाइफ में एंजल्स की फीलिंग आएगी आपको समहाउ। आपको ऐसा लगेगा कि आप बहुत डिवाइन सोल हो। आपको ऐसा लगने लगेगा कि मैं, मेरे अंदर सिर्फ पॉजिटिविटी है, सिर्फ अच्छी क्वालिटी है, वो फीलिंग ही अलग होगी। और आप हमेशा इस दुनिया में फिर रहेंगे और ट्रायम्फिंग करेंगे, यानी ट्रायम्फिंग यानी आप विक्ट्री पाएंगे, यानी सक्सेस और जीत पाएंगे। किस चीज़ से? पहली चीज़ आप डेथ से सक्सेस पाएंगे, जीत पाएंगे, यानी आपके अंदर डर जो था, मौत का जो डर होता है सबके अंदर, वो ख़त्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने भगवान से कनेक्ट हो गए, तो कहीं ना कहीं आपको डर की जो फीलिंग है, डेथ की जो फीलिंग है कि आपको डर लगता है मौत से, उससे आप ओवरकम हो जाओगे। चांस यानी किस्मत, आप हर चीज़ किस्मत पर फेंकते थे कि थोपते थे, अरे ऐसा हो रहा है, मेरी किस्मत ही ख़राब है, मेरी यही, मेरी फूटी किस्मत है। तो ये जो किस्मत है, आप इससे भी अपनी जीत पाओगे, आप वो सब पा सकते हो जो आपको चाहिए। किस्मत को उसका रीज़न नहीं बनाओगे कि किस्मत की वजह से नहीं मिला। एंड स्पेशली क्या, एंड दी ओ टाइम, यानी समय। हम हर चीज़ समय पर बोल देते हैं समय ख़राब चल रहा है यार, लेकिन जब समय आपकी लाइफ की सारी ख़राब चीज़ों को अपने अंदर समा लेगा और वो समय आगे बढ़ जाएगा, यानी वो समय, बुरा समय ही ख़त्म हो जाएगा। जैसे कि स्टार्टिंग में बोला गया था कि समय खुद को ही खा ले, यानी बुरा समय खुद ही ख़त्म हो जाए, तो क्या होगा, तब आप हर चीज़ से ट्रायम्फ पाओगे, यानी विक्ट्री बोले तो जीत पाओगे और सक्सेस पाओगे।
So basically इस पोएम में क्या बोला गया? इस पोएम में यही बोला गया कि आपकी लाइफ की सब बुरी नेगेटिव चीज़ें खत्म हो जाएं, वक्त अपने अंदर संभाले और वो बुरा वक्त ही खत्म हो जाए तो क्या होगा, भगवान से, डिवाइन सोल से कनेक्ट हो, डिवाइन गॉड से कनेक्ट हो जाओगे तो आपकी सोल, आपकी आत्मा भी डिवाइन यानी प्योर हो जाएगी। आप मोक्ष का, निर्वाणा का एक्सपीरियंस करोगे और यही लाइफ है। धरती पर रहकर आप स्वर्ग का एक्सपीरियंस कर सकते हो। Okay, so children, here we come to the end of this session. I hope आपको ये ब्यूटीफुल सी पोएम बहुत अच्छी लगी होगी। चाहे तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो वेबसाइट पर जाइए। Other than this, Magnet Brains ने आपके लिए ई बुक्स निकाली है। इफ़ यू वांट तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म लिंक गिवन है, just visit that form link and our team will get back to you. तब तक के लिए bye bye and take care.